Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर। मैं आपको बता दूं कि ये है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर मिलती है आप सभी को ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री। जी हाँ, सही सुना आपने। आपकी ना केवल स्कूल एजुकेशन के वीडियोस ही यहाँ पर आप पाएंगे फ्री में, बल्कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी यहाँ पर उपलब्ध किए जाते हैं आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स के लिए एकदम फ्री। सही सुना है, क्योंकि यहाँ पर हम 10% या 20 या 90% की बात नहीं करते हैं, शत प्रतिशत फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं। और इसीलिए आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिएगा ताकि हम अपने इस कार्य को निरंतरता के साथ कार्य पूर्ण कर सकें और आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकें। आइए, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आपकी पाठ्यपुस्तक कक्षा 10वीं की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग 2। पाठ है हमारा 3, नाम है tatara vamiro katha. Previous videos में आपने देखा कि किस तरह से दो प्रेमियों के सच्चे प्रेम की कहानी है ये, और प्रेम और मोह में आपको अंतर भी भली भांति समझ में आ गया होगा, क्योंकि मोह क्या है, प्रेम क्या है, ये आप भली भांति समझ चुके हैं। प्रेम अर्थात सच्चाई, प्रेम अर्थात परमात्मा, प्रेम अर्थात पवित्रता, प्रेम अर्थात त्याग और प्रेम अर्थात निस्वार्थ। इसके विपरीत मोह या आकर्षण, जिसको कभी-कभी हम गलतफहमी के अंदाज में समझ लेते हैं कि यही प्रेम है, लेकिन वो प्रेम नहीं जिसमें स्वार्थ निहित हो, जिसमें कुछ चाहिए या हासिल करने की या जुनून इस तरह से पैदा हो, या फिर हम कुछ समय के लिए ही उनसे जुड़े रहें, चाहे वो कोई वस्तु हो या व्यक्ति, वो होता है मोह या आकर्षण। क्योंकि प्रेम जीवन पर्यंत चलता है, प्रेम किसी आकर्षण या सुंदरता का मोहताज नहीं रहता, जबकि मोह सुंदरता पर ही आधारित रहता है, जिसकी कुछ अवधि रहती है, कुछ दिन हो सकते हैं, कुछ महीने हो सकते हैं या कुछ वर्ष। जब उस वक्तु, वस्तु की, अमुक वस्तु की आकर्षक जो है वो नष्ट हो जाता है या धीरे धीरे कम होता है, तो उनके अंदर जो आकर्षण या प्रेम की भावना, मोह की भावना है, वो भी धीरे धीरे शनि शनि चली जाती है। इसलिए ध्यानपूर्वक सुनिएगा। ऑलरेडी Previous Video में हम बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं कि प्रेम क्या है। यहाँ पर जो हमने पाठ पढ़ा था लीलाधर मंडलोई जी द्वारा रचित tatara vamiro की कथा, वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के दो प्रेमियों की कथा है, जो पौराणिक कथाओं के अनुसार एकदम सत्य कथा है। इसमें उन्होंने बताया है कि किस तरह से दो प्रेमी तंतारा और वामीरो दो अलग-अलग गांव के निवासी थे, परंतु कुछ रूढ़िवादियों के अनुसार उन दोनों का विवाह नहीं होने दिया और किस तरह से तंतारा अपना जीवन खो दिया और वामीरो भी उनकी याद में इस शरीर को त्याग चुकी थी। और उसके बाद क्या हुआ कि ये भी हमने देखा कि ये जो रूढ़िवादियाँ हैं या कुछ मान्यताएं हैं, उनको, उनसे यदि हमारा वर्तमान नष्ट होने लगे या हमारे मन को या हृदय को आहत पहुंचने लगे, तो उन रूढ़िवादियों का खंडन कर देना ही आ, आसान होता है या आवश्यक होता है। वे रूढ़िवादियाँ या वे ऐसे सिद्धांत ही क्या जो हर एक व्यक्ति के मन को या हृदय को आहत करें। इसलिए हमें अपने आगे बढ़ते रहने वाली पीढ़ी का हमेशा साथ देना है ताकि वे भी अपने अपने कार्यों को भली भांति कर सकें जैसे हमने किए। आपने देखा ना कि तताँरा जो कि गांव वासियों के लिए एक मसीहा था, अपना संपूर्ण जीवन युवक था, शक्तिशाली था, ईमानदार था, दिखने में बहुत सुंदर था, उसने गांव वालों के लिए अपना संपूर्ण जीवन समर्पित किया। जो भी कुछ होता, चाहे कोई मुश्किल आती या परेशानी होती, उसमें वो हमेशा आगे रहता था, हर एक की मदद करता था। गांव वाले बहुत प्रेम करते थे, लेकिन उनका प्रेम कब परिवर्तित हो गया? जब तताँरा को अपने प्रेम की आकांक्षा हुई। उसने सबसे कहा कि ग्रामवासियों मेरा साथ दीजिए, परंतु गांव वालों ने उसकी एक नहीं सुनी जिसे मसीहा समझते थे, और सब उसके विरोध में खड़े हो गए। इससे तताँरा को बहुत आहत हुआ और जो कमर में वो हमेशा तलवार बांधे रहता था, लकड़ी की तलवार थी, ध्यान से सुनिएगा, सुना भी होगा आपने कि जो लकड़ी की तलवार वो हमेशा अपनी कमर में बांधे रहता था, लोगों ने कभी नहीं देखा था कि उसने उस तलवार को निकाला हो। लेकिन कहा ऐसा जाता है जनश्रुति के अनुसार कि उस तलवार में दैवीय शक्ति थी। एक बार जब तताँरा और वामीरो का मिलन नहीं हो पाया या विवाह के लिए दोनों ग्रामवासी तैयार नहीं हुए, तो तताँरा का जो क्रोध था या गुस्सा था या दुख था वो प्रकट हो गया और उसने भरी मतलब जो गांव वाले थे उनके समक्ष वो तलवार निकाली और पूरे वेग से, पूरे क्रोध से, एकदम जोश से धरती में उसको गाड़ दिया। और धरती में कितने अंदर तक वो तलवार गई इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता। क्यों? क्योंकि जब वो उखाड़ रहा था और उस तलवार को जाते जाते वो खींचता जा रहा था तो हुआ वो जो ना तो आंखों देखा हो सकता है ना ही कानों सुना, अर्थात अचंभित कर देने वाला दृश्य। क्या हुआ था कि जहां जहां से वो गया था अपनी तलवार लेकर, वो धरती को फाड़ रही थी, अर्थात दो द्वीपों का खंडन हो चुका था, धरती फट चुकी थी, दरार आ चुकी थी। ये देखकर गांव वाले दांतों तले उंगलियां दबाकर रह गए थे और अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। यहाँ पर जब देखा कि वामीरो उस तरफ है, तताँरा इस तरफ है, लोगों ने आ, बिल्कुल भी उनके बारे में नहीं सोचा और अंत जो हुआ आपको भली भांति पता है कि तताँरा लहू लुहान हो गए थे और किसी को नहीं पता कि वो कहाँ गए, अर्थात वो मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। वैसे ही वामुर वामीरो भी तताँरा की याद में विलक विलक कर, तड़प तड़प कर पागल जैसी हो गई थी और उनका भी अंत हो गया हो। फिर बाद में क्या हुआ कि बाद में सभी ने सोचा कि अब ऐसा नहीं होगा, अब विवाह हो जाना चाहिए। अरे इससे अच्छा उन दोनों को ही मिला देते तो शायद ये दृश्य नहीं होता जो हुआ, इतनी दुखद इस कथा का अंत नहीं होता जो हुआ। समझ में आया? तो ये थी हमारी कहानी तताँरा और वामीरो को प्रेम कथा। प्रेम और मोह क्या होता है ये आप भली भांति समझ चुके हैं।
आइए आज हम उसी पाठ के करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। तो अपने मस्तिष्क को एकदम चौकन्ना करके बैठिएगा, क्योंकि विकल्प होते हैं चार। जब तक हम अपने मस्तिष्क को चौकन्ना करके नहीं बैठेंगे हम विकल्पों का चयन नहीं कर पाएंगे। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ एक बार फिर, और चलते हैं हम पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, तताँरा और वामीरो के गांव की क्या प्रथा थी? हमने अभी डिस्कस किया है। वर और वधू एक ही गांव के हों, वर और वधू अलग-अलग गांव के हों, वर और वधू एक दूसरे को जानते हों या कोई नहीं। उनकी क्या प्रथा थी कि वर और वधू एक ही गांव के हों, ऐसा कुछ था ना, तभी तो वामीरो और तताँरा का मिलन नहीं हो पाया था। देखते हैं उत्तर क्या कहता है। ठीक है, वर और वधू एक ही गांव के होना चाहिए, उनकी ये प्रथा थी गांव की, जिसके कारण दो सच्चे प्रेमियों का मिलन नहीं हो पाया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तताँरा का जीवन कैसा था? कैसा था उसका जीवन? रोचक, शांत और गंभीर, उबाऊ या अतिरोचक। रोचक मतलब समझते हैं ना, इंटरेस्टेड, या शांत और गंभीर था, या फिर उबाऊ बोरिंग टाइप था, या फिर बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड था। क्या लगा आपको जब आपने कथा पढ़ी? तो क्योंकि वो अकेला था और वो हमेशा लोगों की सहायता के लिए रहता था, और जब कभी भी संध्या के समय वो समुद्र के किनारे जाकर बैठ जाता था, डूबते हुए सूरज को देखता था। लेकिन वामीरो के आने से उसके मन में प्रेम की लहर दौड़ी, जो कि गांव वालों ने पूरा नहीं होने दिया, इसलिए उसका जीवन इस तरह से दिया है। यहाँ पर चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। युवती का स्वर कैसा था? और युवती कौन? वामीरो। और स्वर कब की बात की जा रही है? जब मधुर सी स्वर में वामीरो गीत गा रही थी, और गीत भी कौन सा? श्रृंगार रस से भरपूर, अर्थात प्रेम से भरपूर। तो उसका स्वर कैसा लगा था तताँरा को? सामान्य, मधुर और सुरीला, कर्कश या फिर कोई नहीं। कैसा लगा था? कर्णप्रिय, अर्थात मधुर और सुरीला। उसको उसका गीत वामीरो की तरफ खींचता ले गया था, वही उनकी पहली भेंट हुई थी। अगला प्रश्न, तताँरा किसको निहार रहा था? जब वो वामीरो के पास पहुंचा तो वो किसे निहार रहा था? तालाब को, सूरज को, सागर को, युवती को या किसी को नहीं? युवती, युवती मीन्स वामीरो की बात की जा रही है यहाँ पर। जी हाँ, तो वो किसको निहारे जा रहा था? युवती को। अगला है प्रश्न, तताँरा की विशेषताएं बताएं, कैसा था? शक्तिशाली एवं आकर्षक, मिलनसार, मददगार और सभी। फिर मैं पुनः एक बार आप सभी से कहती हूँ कि जब कभी भी आपका विकल्प आ जाए सभी, तो आपको बड़े ध्यान से तीनों के तीनों विकल्पों को फिर से देखना होता है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जो सभी होता है वो सही हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सभी जहां ऑप्शन या विकल्प आ जाए तो आप आंख बंद करके और उसको टिक कर दें, नहीं।
आपको तीनों विकल्पों को बहुत ध्यान से देखना है। अब यहाँ पूछा है कि उसकी विशेषताएं क्या थी, जो कहानी का नायक था, जो हीरो था, है ना, उसकी विशेषताएं क्या थी? शक्तिशाली एवं आकर्षक था, मिलनसार था, मददगार था, या सभी? सभी, ओके, क्योंकि वो शक्तिशाली और आकर्षक भी था, मिलनसार भी था, सबकी मदद करता था, अर्थात ये विकल्प सही है। बहुत सही। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कार निकोबार लिटिल अंडमान से कितनी दूरी पर है? पहला वीडियो याद कीजिए इसी पाठ का, वहां पर दूरी बहुत अच्छे से लिखी गई थी। यदि आपने ध्यान से सुना होगा तो आप अवश्य उत्तर दे पाएंगे। उन उनहत्तर किलोमीटर की दूरी पर, 69 को क्या कहते हैं हिंदी में? उनहत्तर, ठीक है। छियासी किलोमीटर या फिर छियानवे किलोमीटर या फिर सिर्फ 9 किलोमीटर। क्या लग रहा है, किसी को याद है? गा, पक्का? ओके, चलिए चेक कर लेते हैं। क्या बात है, बहुत बढ़िया, अच्छी स्मृति है आपकी, बहुत बढ़िया, अच्छा लगता है आपको इस तरह से देख के। अगला प्रश्न, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का अंतिम दक्षिणी द्वीप कौन सा है? लिटिल अंडमान या अंडमान या निकोबार या इनमें से कोई नहीं? कोई नहीं तो नहीं है, अर्थात तीनों में से कोई तो है। तो कौन सा है बताइए? अंतिम दक्षिणी द्वीप। ओके, चलिए लिटिल अंडमान, ठीक है, चल आगे चलें। अगला प्रश्न है, तंतारा और वामीरो की कथा कहाँ सुनाई जाती है? उनकी कथा आज भी अमर है, उनका प्रेम आज भी अमर है और उनकी कथा हमेशा सुनाई जाती है। प्रेरक अंडमान निकोबार में, अंडमान में या अंडमान निकोबार के हर घर में, या इनमें से कोई नहीं? इनमें से कोई नहीं तो है नहीं, क्योंकि इन्हीं में से है। अब अंडमान निकोबार में है या सिर्फ अंडमान में है या अंडमान निकोबार के हर एक घर में सुनाई जाती है उनकी प्रेम कथा, क्योंकि उनकी प्रेम कथा थी पवित्र, इसलिए हर घर में उनकी प्रेम कथा की चर्चा होती है। जैसे श्री कृष्ण और राधा के प्रेम की चर्चा हर जगह होती है। जब भी प्रेम की बात आती है श्री राधा श्री कृष्ण याद आते हैं। प्रेम वही होता है जो निस्वार्थ हो, जो जीवन पर्यंत रहे, जिसमें कोई आ, हासिल करने की चाह ना हो, जिसमें आ, स्वार्थ निहित ना हो, जिसमें पवित्रता हो। और जहाँ पवित्रता है वहाँ परमात्मा है, परमात्मा ही प्रेम है। माता पिता का प्रेम अपने बच्चों के लिए प्रेम है, ठीक है। आ, आपने वो स्टोरी सुनी है? एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाती हूँ कि एक बार प्रेमी प्रेमिका थे, आधुनिक काल के प्रेमी प्रेमिका, जो अपने आप को बड़ा प्रेमी प्रेमिका समझते थे कि हम एक दूसरे को बहुत चाहते हैं। अब प्रेमिका ने कहा, अच्छा तुम मुझे बहुत चाहते हो? बोले हाँ, तुम कहो तो मैं आसमान से तारे तोड़ के ला दूं, बस तुम जो कहोगी मैं वो करूँगा। अब प्रेमिका ने बोला, अच्छा ऐसा है, तो मैं जो कहूंगी वो तुम करोगे? बोले हाँ।
तुम किससे ज़्यादा प्रेम करते हो मेरे अलावा? बोले मैं अपनी माँ से बहुत प्रेम करता हूँ। कहने लगे तो यदि तुम मुझसे प्रेम करते हो तो माँ का हृदय मुझे ला कर दो, तब मैं मानूंगी कि तुम मुझसे प्रेम करते हो। मूर्ख युवक, मूर्ख ही कहेंगे उसको, एकदम क्या कहें। रात्रि में माँ बिस्तर पर सोई हुई थी, वो गया, पहले तो उनका गला रेता और चाकू या जो भी उसके हाथ में होगा उनका हृदय अर्थात दिल लेकर आता है हाथ में। और माँ के हृदय को देखिए, माँ के प्रेम को देखिए कि जब वो कहीं पत्थर से उसको ठोकर लगी ना तो गिरने वाला था, तो माँ के हृदय से आवाज़ आई, बेटा संभल के गिर मत जाना, तुम्हें चोट लग जाएगी। ये माँ है। और वो देखिए, सुना होगा ना आपने, पूत कपूत सुने हैं पर ना माता सुनी को माता, सब पे करुणा दर्शाने वाली। तो जब वो युवती के पास पहुंचा कि लो तुमने कहा था ना कि माँ का दिल लेकर आना, तो मैं ले आया तुम्हें, अब तो समझ गई ना कि मैं तुमसे कितना प्रेम करता हूँ। तो उस युवती ने कहा चलो हटो, जो अपनी माँ का नहीं हो सकता वो मेरा क्या होगा। तो यहाँ ये बात है कि मूर्खता जो होती है वो प्रेम नहीं है, प्रेम समझदारी है, प्रेम सामंजस्य है, प्रेम निस्वार्थ है, प्रेम पवित्र है, प्रेम परमात्मा है, प्रेम समर्पण है, त्याग है। ये सब प्रेम की परिभाषाएं हैं श्री राधा कृष्ण। और अभी ये जो हमने पाठ पढ़ा इसमें भी आप देख सकते हैं कि उन्होंने कितने अच्छे से कहा, गांव वालों से परमिशन मांगी, उसकी माता से परमिशन मांगी, लेकिन गांव वाले जो कि रूढ़िवादियों में बंधे हुए थे, जो कि पुराने सिद्धांत या परंपरा या रीति रिवाजों को अधिक मानते हैं, अरे बच्चों की खुशी है तो हमें, वो हमसे पूछ रहे हैं, ये बड़ी बात है, वो हमें हर एक बात बता रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। यदि वो हमसे कुछ बिना बताए कुछ कर लेंगे तो आप क्या कर लोगे? क्या बच्चों को मारोगे? कदापि नहीं। कितना भी कुछ बच्चा कर लेगा, माता पिता कभी उसको आ, उसके साथ दुर्व्यवहार नहीं कर सकते हैं। फिर भी उन्होंने बड़े अच्छे से अपने आप के आ, बात को रखा, लेकिन किसी ने नहीं माना और अंत क्या हुआ वो आप सबको पता है। इसलिए उनके प्रेम की कहानी अंडमान निकोबार के हर घर में सुनाई जाती है और सब इससे समझते हैं कि आखिर प्रेम होता क्या है। तो यहाँ पर हम हमेशा ये मस्तिष्क में रखेंगे कि मोह, अट्रैक्शन प्रेम नहीं होता, प्रेम अलग है, मोह अलग है। ठीक है, चलिए चलते हैं आगे। तंतारा कमर पे क्या बांधता था? तलवार, लकड़ी की तलवार, लोहे की तलवार या तांबे की तलवार? कौन सी तलवार थी उसकी कमर में? खा, ओके, वेरी नाइस, लकड़ी की तलवार थी और वो भी इतनी शक्तिशाली कि धरती फट गई थी। ये उसकी सत्यता थी, ये उसकी परिश्रम था, ये उसकी श्रद्धा थी। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तंतारा किस तरह का युवक था? सुंदर और नेक, मददगार, शक्तिशाली या फिर सभी? सुंदर भी था, नेक भी था, मददगार भी था, शक्तिशाली भी था। अर्थात जो विकल्प है वो कौन सा आ सकता है? सही, हम्म, या सभी।
अगला है, tatara vamiro katha किस पर आधारित है? किस पर आधारित है? अंडमार, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की लोक कथा पर, मुहावरों पर, लोकगीतों पर या फिर किसी पर नहीं? ऑफ कोर्स पहला, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की लोक कथा पर आधारित है तंतारा वामीरो की प्रेम कथा। मंडलोई जी की कविताएं किससे संबंधित हैं? लीलाधर मंडलोई जी जो इसका पाठ के रचयिता हैं, लेखक हैं, उनकी बात की जा रही है कि उनकी जो भी रचना है वो किससे संबंधित है? छत्तीसगढ़ अंचल से, मध्य प्रदेश, भोपाल से, रायपुर से या उत्तराखंड से। उनकी मुख्यतः जो विशेषताएं हैं, मतलब जो रचनाएं हैं वो कहाँ से हैं? रायपुर से, याद रखिएगा। लीलाधर मंडलोई जी किस प्रकार का लेखन लिखते हैं? लेख, कविता, कहानी या गीत? लिखते तो वे बहुत कुछ हैं, है ना, लेकिन मुख्य रूप से क्या लिखते हैं वे? कविताएं, जबकि ये उनका पाठ है। मंडलोई जी ने कौन सी शैली प्रयोग की है? व्यवहारात्मक, उपमायुक्त, वर्णात्मक और संवेदनात्मक या कोई नहीं। यहाँ पर मैं आपको अर्थ बता दूं, व्यवहारात्मक मतलब जो आपसी व्यवहार का तरीका है, उपमायुक्त मतलब जहां अलंकार हो, तो ये कविता तो है नहीं, तो ये तो कैंसिल है। वर्णात्मक और संवेदनात्मक, जहां पर वर्णन भी हो, डिस्क्रिप्शन भी हो और भावनाएं भी हो, और कोई नहीं। तो आपको क्या लगता है कि सही जवाब है गा, क्योंकि इसमें वर्णन भी किया है, विस्तृत रूप से डिस्क्रिप्शन भी किया है और भावनाओं का भी समा आ, मतलब समावेश है इस आ, लेख में, कहानी में। पढ़ा ना कि किस तरह से भावनाओं से ओतप्रोत है ये कहानी, है ये कथा, जो कि हम हमें ऐसा लग रहा था कि प्रत्यक्ष रूप से हम भी तंतारा और वामीरो के निकट ही हों या उन्हीं के साथ उसमें शामिल हों। चलते हैं आगे। अगला प्रश्न है, श्री लीलाधर का जन्म कब हुआ? <laughs> किसी को याद है जीवन परिचय? सन उन्नीस सौ चौवन में, सन 1945 में, सन 1964 में या फिर इनमें से कोई नहीं। कब हुआ था? सन उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, 1954 को हिंदी में कहते हैं चौवन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ चौसठ, इस तरह से। अगला प्रश्न, तंतारा को देखकर वामीरो की हालत कैसी हो गई? वह उसे देखकर हंसने लगी, वह उसे देखकर रोने लगी, वह वहां से भाग गई या इनमें से कोई नहीं। क्या हुआ था?
हम्म, उसको देखकर हंसी थी या उसको देखकर रोई थी या फिर उसको देखकर भाग गई थी। जब उस अंतिम कहानी की बात हो रही है कि जब तंतारा वो जो ज़मीन का जो दरार हुई थी ना बुरी तरह से, तंतारा ने ज़मीन दूसरे वाले हिस्से को पकड़ना चाहा, लेकिन संपूर्ण पूरा लहू लुहान हो गया, चीखे जा रहा था वामीरो वामीरो। और ये हालत जब वामीरो ने देखी तो वो उसे देख देख कर रोने लगी थी, चीख रही थी, लेकिन फिर भी गांव वालों को उन पर तरस नहीं आया था। और अंत क्या हुआ ये भी नहीं पता। निकोबार के लोग तंतारा को क्यों पसंद करते थे? जब पसंद करते ही थे, लिखा है पाठ में कि उसको पसंद करते थे, उससे बहुत प्रेम करते थे, लेकिन अंत क्या हुआ उसका ये आपको पता है। वह बहुत अच्छा नर्तक था, नर्तक मीन्स डांसर। वह बहुत अच्छा गायक था, सिंगर था। उसके पास तलवार थी। वह सदैव दूसरों की सहायता करता था। क्यों पसंद करते थे? क्योंकि वह सदैव दूसरों की सहायता करता था। तंतारा वामीरो की मृत्यु को त्यागमयी क्यों कहा गया है? ऐसा क्यों कहा गया है कि उन्होंने तो त्याग किया अपने प्रेम का? क्योंकि प्रेम पुराना था, प्रेम अनूठा था, प्रेम सच्चा और गहरा था, इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है आपको? उत्तर है इसका आ, प्रेम उनका बहुत अच्छा था। बहुत बार उन्होंने गांव वालों को मनाने की कोशिश की, ठीक है, एकदम, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं सुनी। तंतारा और वामीरो के गांव की क्या रीति थी? विवाह के लिए लड़के लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था। मिलने के लिए लड़के लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था। देखो यहाँ पर विवाह के लिए है पहला वाला और दूसरा है मिलने के लिए। कहीं जाने के लिए लड़के लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था या इनमें से कोई नहीं। क्या रीति थी? इनमें कंफ्यूज तो नहीं हो रहा है ना बेटा? देखिए पहले मैं पूछ, पूछा है स्टूडेंट्स कि विवाह के लिए लड़के और लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था, दूसरा है मिलने के लिए लड़के लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था, या फिर आ, लिखा है कहीं जाने के लिए लड़का और लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था, या फिर इनमें से कोई नहीं। ओके, पहला विवाह के लिए लड़का और लड़की का एक ही गांव का होना जरूरी था। अंतिम आ, अगले प्रश्न पर चलते हैं। वामीरो अपना गाना क्यों भूल गई थी? जब वामीरो समुद्र के किनारे एकदम लीन होकर संध्या के समय गीत गा रही थी और जैसे ही तांतारा वहां पहुंचा और अचानक जो समुद्र की बड़ी ऊंची लहर आई और वामीरो को पूरा भिगो गई, <laughs> पूर्ण रूप से भीग गई। चलने के कारण, नींद के कारण, समुद्र में ऊंची उठी लहरों के कारण, या इनमें से कोई नहीं। उत्तर है उत्तर है गा, समुद्र में उठी ऊंची लहरों के कारण वो अपना गाना ही भूल गई, गीत ही भूल गई, स्तब्ध हो गई एकदम। नहीं कि अचानक से कुछ आ जाए तो फिर हमारे मस्तिष्क में जो भी चल रहा होता है वो एकदम विस्मृत हो जाता है, हम भूल जाते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था वामीरो के साथ। ठीक है, समझ में आया? आशा करती हूँ आपको बड़े अच्छे से ये जो बहुविकल्पीय प्रश्न थे हमारे पार्ट तीन के, तंतारा और वामीरो की प्रेम कथा या कथा से आधारित, वो आपको समझ में भी आए होंगे। पाठ भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा क्योंकि आपने प्रीवियस वीडियोस भी बहुत अच्छे से देखे हैं। आ, मैं बता दूं डियर स्टूडेंट्स कि मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए हर एक विषय के वीडियोस एकदम फ्री में प्रोवाइड करते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको एक और बात बता दूं कि ना केवल यहाँ पर आपके स्कूल या कक्षा से संबंधित वीडियोस ही प्रदान किए जाते हैं, बल्कि जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं या सभी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनके वीडियोस भी फ्री में उपलब्ध किए जाते हैं। और आपको पता है ना कि मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो देता है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। जी हाँ, सही सुना। और ना केवल सब्जेक्ट या क्लास के या किसी भी क्लास के, बल्कि सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आपको यहाँ पर मिलते हैं एकदम फ्री। अब एक और मैं बात बता दूं कि यहाँ पर आ, आप अपने क्लास के जो वीडियोस हैं उनको सीबीएसई इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं, सीबीएसई हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं, स्पोकन इंग्लिश के वीडियोस भी देख सकते हैं, जहां आप घर बैठे या आने जाने जहां भी आप हो वहां पर रहते हुए आपको बहुत अच्छे से इंग्लिश स्पोकन के वीडियोस भी आप देख सकते हैं, जिससे अच्छे इंग्लिश के वक्ता या स्पीकर बन सकते हैं। साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस देख सकते हैं। इनमें शामिल हैं जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, RRB, JAIIB, CAIIB, bank, insurances, SSC और भी अनगिनत प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस आपको यहाँ मिलते हैं एकदम फ्री फ्री फ्री। जी हाँ, यहाँ पर हमने ये नहीं किया है कि टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट या नाइन्टी नाइन परसेंट। जब बात एट्टी या नाइन्टी परसेंट की पहुँचती है ना, तभी हमारी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, और यहाँ बात है हंड्रेड परसेंट। अब सोचिए, और वो भी एकदम बेस्ट फैकल्टीज़ के द्वारा। आप स्वयं देखेंगे और आप स्वयं जज करेंगे, क्योंकि आपसे अच्छा जज कौन होगा भला। तो यहाँ पर मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप हमेशा हमारे साथ बने रहिएगा, ताकि आपको बेहतर से बेहतरीन बनने का ये अवसर आप अपने हाथ में रख सकें और अपने अपने लक्ष्यों की ओर अग्रसर हो सकें। आ, मैं बात करती हूँ कि जैसे आप अपनी कक्षा के वीडियोस देखना चाहते हैं, ठीक है, तो आप गणित, विज्ञान या सामाजिक विज्ञान को भी हिंदी मीडियम में देख सकते हैं। यदि हम आगे सीनियर सेकेंडरी की बात करें, कक्षा ग्यारहवीं या बारहवीं की बात करें, तो उसमें भी भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जो भी आपके सभी सब्जेक्ट्स रहते हैं उनके वीडियोज़ आप हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं और इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए किसी भी वीडियो को आपको देखना है तो उसकी प्लेलिस्ट पर जाएंगे, उसकी प्लेलिस्ट में आपको हर एक विषय की एकदम बहुत अच्छी विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। जैसे आप चाहते हैं हिंदी देखना, ठीक है, हिंदी के वीडियोस देखना और उनके बारे में जानकारी प्राप्त करना, तो आप class 10th हिंदी पर जाएंगे और जब class 10th हिंदी पर जाएंगे तो आपको प्लेलिस्ट में एकदम सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज्ड फॉर्म में यहाँ पर मिल जाएगा कि आप ये तय कर पाएंगे कि हमें देखना क्या है, क्योंकि यहाँ पर कुछ हौच पौच नहीं है, कुछ भी मैशअप नहीं है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है। आप क्लिक करेंगे वहाँ और वीडियो देख पाएंगे तुरंत विद इन सेकेंड्स, ठीक है। मान लीजिए आपको देखना है संपूर्ण विषय का पाठ्यक्रम, जो सीबीएसई या एनसी आधारित जो पाठ्यक्रम है उसको आप देखना चाहते हैं तो आप वहाँ क्लिक कर देंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। या आप चाहते हैं संपूर्ण विवरण तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए, या फिर आप चाहते हैं क्रम अनुसार पाठ का सारांश, जी हाँ, तो आपको चाहे कविता हो या पाठ हो उसका सार या कविता की व्याख्या भी आपको मिल जाएगी। आप चाहते हैं कि काश एनसीईआरटी एनसीईआरटी समाधान ही मिल जाते हर एक चैप्टर के तो कुछ आसानी होती है, तो आपने जो सोचा हमने वो किया, आपकी सोच को यहाँ पर हमने साकार किया। और इसी तरह से यहाँ पर आप हर एक वीडियो को देख सकते हैं, संपूर्ण अध्याय का वीडियो एक बार में देख सकते हैं, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन आप एक बार में देख सकते हैं, है ना। और बहुविकल्पीय प्रश्न के भी आप जिस भी चैप्टर के बहुविकल्पीय प्रश्न देखना चाहें क्लिक कर दीजिए, आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगा। किसी भी प्रकार की कोई भी असुविधा नहीं है, आप वहां क्लिक करेंगे और वीडियो आपके सामने आ जाएगा। जैसे पाठ्यक्रम, ठीक है, पाठ्यक्रम परिचय आप क्लिक कीजिए, पाठ्यक्रम परिचय जब आप क्लिक करेंगे तुरंत हिंदी पाठ्यक्रम परिचय का वीडियो आपके सामने आ, आ, आ जाएगा, जिसमें पाठ्यक्रम से संबंधित संपूर्ण जानकारी रहेगी कि कितनी आपकी पुस्तकें हैं। जैसे क्षितिज और कृतिका कोर्स एक ही हम बात करें तो क्षितिज और कृतिका भाग दो टेंथ में, क्योंकि भाग एक हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ी है। ठीक उसी तरह से हम कोर्स बी की बात करें तो हमारी दो पाठ्य पुस्तिकाएं हैं, स्पर्श और संचयन भाग दो, क्योंकि इन्हीं का भाग एक हमने नाइन्थ में पढ़ा है। अब आप सोच रहे होंगे मैम नाइन्थ में भी यही नाम थे बुक्स के और टेंथ में भी यही नाम है, क्या वही चैप्टर्स हैं या उन्हीं के चैप्टर्स के आगे की कहानी है? अरे सुनिए, आपके जो भी प्रश्न आ रहे हैं ना मस्तिष्क में, सारे सवालों का जवाब मिलेगा आपको यहाँ, देंगी आपकी लाली मैडम। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, एक बार में नहीं समझ में आए तो दूसरी बार भी देख लीजिएगा, और फिर भी यदि समझ में नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, हम उसका उत्तर अवश्य देंगे। और मैं आशा करती हूँ कि जब आप ये वीडियो देख लेंगे ना तो आपको पसंद आएगा ही आएगा, और आपको पाठ्यक्रम या सिलेबस से लेकर किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट नहीं रहेगा, मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ, ठीक है। अब पसंद आएगा तो आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना नहीं भूलना है। सब्सक्राइब क्यों? ताकि आपको नए नए वीडियोस की जानकारी मिल सके और नोटिफिकेशन आपके आ, स्क्रीन पर आ सके, इसलिए आपको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना है। आपको पता है ना, मैग्नेट ब्रेन्स आप जैसे होनहार बच्चों के लिए ही तो लेकर आया है। कक्षा दसवीं से आ, कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय बाय, थैंक यू.